हे एवरीवन, आज हम देखेंगे sanicula aqua medicine को एलन से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। sanicula aqua एक मिनरल स्प्रिंग वाटर से बनाई गई मेडिसिन है। मिनरल स्प्रिंग वाटर में सारे ही टाइप के मेटल्स और मिनरल्स इंक्लूडेड है, तो सिम्टम भी हमको उसी की तरह मिलेंगे। तो मेंटल जनरल्स की अगर बात करें तो ड्रेड अप डाउनवर्ड मोशन, जैसे बोरेक्स की तरह डाउनवर्ड मोशन से एग्रेवेशन होता है सैनिकुला को। चाइल्ड जो रहेगा बच्चा हेड स्ट्रोंग रहेगा, जिद्दी रहेगा, बहुत ज़्यादा ऑब्स्टिनेट रहता है, क्राइज एंड किक, बहुत ज़्यादा क्रॉस है, उल्टे जवाब देता है, irritable, quickly alternate with laughter and do not want to be touch, ठीक है, एकदम से हंसने लगेगा, then किसी को भी हाथ नहीं लगाने देगा। कॉन्स्टेंटली चेंजिंग his occupations, कभी ये बच्चा इधर खेल रहा है तो कभी उधर खेलता है, या कोई पर्सन है तो एक ऑक्यूपेशन से दूसरे ऑक्यूपेशन कॉन्स्टेंटली चेंज होते रहते हैं। फिजिकल जनरल्स की अगर बात करें तो सिम्टम कॉन्स्टेंटली चेंजिंग, सारे सिम्टम कॉन्स्टेंटली चेंज होते रहते हैं, लैक कैनाइनम और पल्सेटिला जैसे। जो चाइल्ड है वो किक ऑफ कर देता है सारी क्लोथिंग को, even in a coldest weather, ठंडा वेदर है फिर भी क्या करेगा, सारी ही जितनी ही क्लोथिंग्स हैं उनको क्या कर देगा, किक आउट कर देगा। हेपार और सल्फ भी ऐसी मेडिसिन है। इमासिएशन प्रोग्रेसिव रहता है, बच्चा ओल्ड लुकिंग होता है, dirty greasy and brownish colour के इरप्शंस होते हैं, ठीक है। Skin about the neck wrinkled होती है, hangs in a fold. Abrotanum, iodine, natrum और सारसा में भी जो नेक की स्किन होती है वो क्या होती है, ऐसी हैंग्स इन अ फोल्ड रहती है। हेडेक की अगर बात करेंगे तो हेड और neck of the children sweat profusely during the sleep. Sleep के टाइम पे हेड और नेक में बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है जो कि पीलो को भी वेट कर देती है फार अराउंड। यही सिम्टम हमको कैल्केरिया और साइलेशिया में भी देखने को मिलता है। ईयर की अगर बात करें तो सोरनेस बिहाइंड the ear, कान के पीछे हमको क्या देखने को मिलती है, सोरनेस देखने को मिलती है। Discharge of white grey viscid fluid देखने को मिलता है। यही सिम्टम हमको ग्रेफाइटिस और सोराइनम में भी विसिड थिक ग्लूई डिस्चार्जेस देखने को मिलते हैं। टंग की अगर बात करते हैं तो लार्ज टंग होती है, फ्लैबी टंग होती है जिसमें बर्निंग होती है, तो इतनी बर्निंग होती है कि वो टंग को प्रोट्रूड करना चाहता है, क्यों? क्योंकि इसको कूल रखना है। टंग पे हमको रिंगवॉर्म देखने को मिलता है जो कि नेट्रम म्यूर में भी रिंगवॉर्म ऑन the tongue देखने को मिलता है। जीआईटी की अगर बात करते हैं तो नोजिया वॉमिटिंग होती है कार और कैरिज राइडिंग से सैनिकुला में। थर्स्ट देखेंगे तो drink a little often is vomited as soon as it reaches to the stomach, जैसे स्टमक में जाता है पानी पूरा वापस वॉमिटिंग हो जाती है। आर्सेनिक और फॉस्फोरस में भी ये सिम्टम है। इनकंटिनेंस ऑफ यूरिन, ठीक है, और फिकस देखने को मिलता है, फिकस में भी और यूरिन में भी इनकंटिनेंस होता है। स्फिंक्टर जो होता है अनरियलेबल है, एलोई में भी ये सिम्टम है। अर्जिंग फ्रॉम फ्लैटस, फ्लैटस हुई उससे अर्जिंग होती है उसको।
Must cross the leg to prevent the faeces escape, ठीक है, फीसस को स्कैप होने से बचाने के लिए वो क्या करता है, लेग्स को क्रॉस कर लेता है। कॉन्स्टिपेशन की अगर बात करें तो no desire until a large accumulation, जब तक भी रेक्टम में लार्ज एक्यूमुलेशन नहीं होता है तब तक पेशेंट को डिज़ायर नहीं होती है वो स्टूल पास आउट की। After a great straining stool partially expelled होता है, देन अगेन रिसेट बैक हो जाता है। यही सिम्टम हमको साइलेशिया और थूजा में भी देखने को मिलता है। Large evacuation of small dry grey balls देखने को मिलती है, मस्ट बी रिमूव्ड मैकेनिकली। यही सिम्टम हमको सेलेनियम में भी देखने को मिलता है। ठीक है, स्टूल देखेंगे तो हार्ड होता है, impossible to evacuate, greyish white balls होती है लाइक बर्न लाइम, क्रम्बलिंग होती है इसको वर्जा बैनस में, जो कि मैकम्यूर में भी हमको क्रम्बलिंग देखने को मिलती है वर्जा बैनस में, with the odour of the Limburger cheese, Limburger cheese वाली जो कि हमने देखा था येलो येलो कलर का चीज़ होता है जिसमें ऐसे थोड़े से, अ, कटा कटा रहता है, that is the Limburger cheese जो कि टॉम एंड जेरी में सबने देखा होगा। डायरिया देखने को मिलता है, changeable in a character and colour like scrambled eggs, eggs को स्क्रम्बल कर दिया, फोर्टी ग्रास ग्रीन डायरिया है जो कि टर्न हो जाता है green on standing, like a scum of a frog pond, ठीक है, जो फ्रॉग पॉन्ड का जो स्कम है उसकी तरह डायरिया होता है। और after eating must be hurry for the table, ठीक है, the odour and stool follow despite bathing, ठीक है, अगर हमने नहा लिया, धो लिया, साफ कर दिया अच्छे से, फिर भी जो स्टूल की ऑर्डर है वो जाती नहीं है। यही सिम्टम सल्फर में भी है। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की अगर बात करेंगे तो ल्यूकोरिया देखने को मिलता है, साथ में स्ट्रॉन्ग ऑर्डर रहती है, फिश ब्राइन ऑर्डर रहती है। अगर रेक्टम से, अगर रेक्टम से जो ऊजिंग हो रही है, अगर उसमें हेरिन लाइक, हेरिन ब्राइन अगर बदबू आ रही है तो कैल्केरिया मेडिसिन है, और अगर फिश ब्राइन डिस्चार्ज हो रहा है ईयर से तो मेडिसिन इज अ टेल्यूरियम, ठीक है। वीकनेस देखने को मिलती है, बियरिंग डाउन सेंसेशन आते हैं, as if content of pelvis would be escape, जो कि एग्रावेटेड होते हैं वॉकिंग से या फिर कोई स्टेप मिस कर दिया, थोड़ा सा भी जार हुआ। और रेस्ट से एमुलेशन है, लाइंग डाउन से एमुलेशन है, desire to support the part by placing hand against the vulva, same symptom lilium और म्यूरेक्स में भी मिलता है कि बियरिंग डाउन सेंसेशन को बचाने के लिए वो हाथ रख लेते हैं वल्वा में। सोरनेस अब यूट्रस देखने को मिलता है। एक्सट्रीमिटीज़ देखिए सैनुकुला की तो बर्निंग देखने को मिलती है, तो फीट अब सोल्स में, जो कि अनकवरिंग करना चाहता है पेशेंट क्योंकि इसको कोल्ड प्लेसेस में रखना है। यही सिम्टम हमको लैकेसिस, मेडोस, सैंगुनेरिया, सल्फर में देखने को मिलेगा। फुट स्वेट अगर है तो between the toe making them sore and offensive, यही सिम्टम हमको ग्रेफाइटिस, सोराइनम, साइलेशिया में देखने को मिलता है। On sole as if he had stepped in a cold water. Skin की अगर बात करें तो प्रोफ्यूज स्कैली डैंड्रफ होता है स्कैल्प में, आईब्रोज में और बियर्ड्स में। एक्सकोरिएशन अब स्किन देखने को मिलेगा एनस में, covering perineum extending to the genitalia, ठीक है, जो एक्सकोरिएशन स्किन एरप्शंस है वो पेरिनियम को भी कवर कर लेते हैं और जेनाइटेलियास को भी कर लेते हैं। रिलेशन में देखें तो ये सब कौन-कौन सी रेमेडीज से रिलेटेड है, कौन-कौन से मिनरल्स मेटल से रिलेटेड है, abrotanum, alumina, borax, calcarea, graphites, natrum mur, silicea और अदर एंटीसोरिक रेमेडी से ये सारी रिलेट करती है। तो ये थी remedy sanicula aqua from Allen's keynote materia medica. I hope आपके लिए लेक्चर हेल्पफुल है। Thank you for watching.